असलाम अलेकूम वेलकम टो मैं चैनल आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत सिंपल रेसिपी बताने जा रही हूं यह सट्डियों के लिए बहुत ही जादा मुफीद है और बहुत ही बेशिमार इसके बेनिफिट्स हैं वह मैं आपको बता देती हूं कैसे आज में जो कावा बनाओंगी उसके लिए मुझे वान मुझे पानी चाहिए एक मुझ थोड़ा सा अद्रक छिलावा थोड़ी इसी प दार चीनी के दो पीसिस लोंग दो पीसिस और एक बढ़ी लाची और थोड़ा सा नमक इस भी मैं लेमन एट कर रही हूं टेस्ट के लिए सबसे पहले मैं एक सोस पहन लोंगी उसके अंदर मैं यह पानी आट करूंगी पानी आट करने के बाद इस पेसे मैं यह जो लेमन है यह साइट पर कर दूँगी है हमने लास्ट में यूज़ करना है और यह सारी चीज़ें मैं इसके अंदर एड़ कर दूँगी इसके अंदर मैं छोटी अलाइची भी आड़ कर रही हूं यह ओप्शनल है खुश्बू के लिए यूज़ की जात मैं यह जब तक कि यह बॉइल होता है पूरे 5 मिट के लिए इसे मैंने कवर करके रख दिया था इसका पानिया पकना शुरू हो गया है और चाय की पती का तकरीवर रंग भी निकला है इसे लगा दार मैंने 5 मिट कवर करके रखा जो बाकी मसालिय मैंने इसके अंदर है इसक इसे अलग से मगमे चान लोगी चलने की मज़र से इसे में चान लोगी मगमे मगमे कावे को चान लेने के आप बार अब में इसके इंदर लेमन एड करोंगी लेमन जेस्ट टेस्ट के लिए यूज होता है कावे की रेसिपी बनके त्यार है यह बहुत ही सिंपल रेसिपी है जाज मैंने आपको बताई है गले के लिए नजला जुखाम हो आपको सरदर दो रहा हो जिसंदर दो रहा हो इसके बहुत से बैनिफिट है आप इसे यूज कर सकते हैं चोटे बचों को भी आप यह दे सकते हैं उनके नजले सुखाम के लिए उसके इलावा इसकी सबसे इंपोर्टेंट जो बैनिफिट आज मैं आपको बताने जा रही हूं वो यह है कि इसके अंदर अगर आप शुगर की जगा हनी एड़ करें तो यह टिप वेट लूस के लिए भी यूज की जा सकती है अगर आप लगा था पीएंगे तो आपका वेट लूस होना शुरू वजाएगा अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें इसको शेयर करें और मुझे कमेंट करके बताएं आपको मेरी रैसीपी कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें अलाफेज